Hello friends, welcome back to our channel. और आज हम आपको दिखा रहे हैं कि कृष्ण जन्माष्टमी पर आप कैसे अपने छोटे बेबीज़ को कृष्ण जी बना के तैयार कर सकते हैं कम चीज़ों में, बिना किसी बाहर की चीज़ खरीदे। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और एंड तक देखें। Let's get started.
अब ये जो हमारा नन्हा मुन्ना balgopal है वो नौ महीने का है, तो हमने इसको अच्छे से नहला धुला के अच्छे से लटा लिया है और इसकी पूरी बॉडी में हम अच्छे से पाउडर लगा लेंगे। अब baby को अच्छे से क्लीन करने के बाद, अच्छे से उस पर पाउडर लगाने के बाद यहाँ पर हमने बेबी के लिए Krishna Dhoti सिली है। अगर आपको भी ये धोती देखनी है तो प्लीज़ हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाके हमने इसकी लिंक शेयर की है, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से पहना लेंगे। तो ये देखिए कितना क्यूट लग रहा है इसको पहनने के बाद। इसको अच्छी तरीके से पहना लेंगे हम। उसके बाद यहाँ पर आ, हमने यहाँ पर बाजूबंद के तौर पे कुछ कड़े लिए हैं, तो आप ये कड़े भी ले सकते हैं या फिर आप किसी राखी का इस्तेमाल कर सकते हैं इसको पहनाने के लिए। तो आप होममेड चीज़ों से ही अपने कान्हा को बहुत ही बढ़िया तरीके से सजा सकते हैं, वो बहुत ही ब्यूटीफुल लगते हैं उससे भी। तो यहाँ पर आपको कोई भी पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब यहाँ पर बाजूबंद के बाद इसके गले की जो माला है उसके तौर पे हमने एक पेंडेंट लिया है। आप भी ऐसे कोई भी पेंडेंट अपने घर में जो रखा हुआ है वो यूज़ कर सकते हैं। आप मोतियों की माला भी यहाँ पर पहना सकते हैं, अगर आप ख़रीद सकें तो अच्छी बात है। तो ये देखिए कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। इसके बाद हमने यहाँ पर मोतियों की भी माला ले ली है यहाँ पर। तो ये देखिए इससे बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहे हैं। तो यहाँ पर हमने माला तो पहना दी है। तो चलिए आइए अब इनकी आंखों का श्रृंगार कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर कुमकुम की हेल्प से इनकी आंखों का श्रृंगार कर रहे हैं। तो ये देखिए आप यहाँ पर कुमकुम की जगह कोलगेट का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर ये जो हम लाल कुमकुम यूज़ कर रहे हैं, आप इसकी जगह यहाँ पर जो सिंदूर होता है उसकी भी आप यहाँ पर हेल्प ले सकते हैं। तो हम आपको सारे ऑल्टरनेटिव्स भी बता रहे हैं अच्छे से। तो अच्छे तरीके से आ, हमें थोड़ा सब्र और धैर्य रखते हुए बच्चों को यहाँ पर श्रृंगार करना है, क्योंकि बच्चे बहुत चंचल होते हैं। तो ये देखिए हमने ऐसे अच्छे तरीके से एक आँख का श्रृंगार कर दिया है। अब कुछ इसी तरीके से हम दूसरी आँख का भी कर देंगे। अब यहाँ पर दोनों आँखों में श्रृंगार करने के बाद हम यहाँ पर एक बड़ा सा टीका लगाएंगे, तो वो हम लाल कुमकुम की हेल्प से लगा रहे हैं। तो अच्छी तरीके से हमने यहाँ पर माथे पे टीका भी लगा दिया है। तो ये देखिए अब इसके बाद यहाँ पर बीच में हम एक सफ़ेद कुमकुम से इसको और भी डेकोरेटिव बनाएंगे।
तो अच्छे से यहाँ पर एक सफ़ेद कुमकुम का यूज़ करते हुए हम यहाँ पर इसके टीके को कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए अच्छे से हमने इसके माथे का टीका लगा दिया है। उसके बाद इसके गालों की लालियों के लिए हमने यहाँ पर एक लिपस्टिक यूज़ की है। अब इसी की हेल्प से हम थोड़ा-थोड़ा यूज़ करेंगे क्योंकि बच्चों की जो स्किन होती है वो बहुत सेंसिटिव होती है, तो इसीलिए हम ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे। तो अब यहाँ पर हमने इसको एक कमरबंद पहना दी है। तो यहाँ पर हमने एक जो लेस होती है उसी पे हमने एक पैच अटैच कर दिया है और उसी को हमने पीछे से ऐसे सिल दिया है। तो उसी से हमारी प्यारी सी कमरबंद रेडी हो गई है। अब इसके बाद हमने यहाँ पर इसको गले में एक प्यारी सी माला पहना दी है और यहाँ पर इसका जो पटका होता है वो भी इसको पहना दिया है। तो दोस्तों हमारे नन्हे से balgopal सच के बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। यहाँ पर हमने इनको मुरली भी दे दी है। तो देखिए कितने ज़्यादा क्यूट लग रहे हैं। तो यहाँ पर हमारे जो balgopal हैं वो बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। हमने यहाँ पर इनको एक पगड़ी भी पहना दी है जिसमें हमने मोर का पंख भी अटैच कर दिया है। तो हमारे नन्हे balgopal जन्माष्टमी के अवसर के लिए बिल्कुल तैयार हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। यहाँ पर सजावट के लिए हमने एक मटकी को सजा के रखा है जिसमें से हमने निकलती हुई रुई दिखाई है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.